Hello and welcome to the IAS Academy. इस वीडियो में हम 11 अप्रैल यानी कल का जो करंट अफेयर है वो डिस्कस करेंगे। किसी कारणवश कल ये वीडियो अपलोड नहीं हो पाई थी, तो आज हम इस वीडियो में 11 अप्रैल का करंट अफेयर आपसे डिस्कस करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। हमारी पहली न्यूज टाइगर सेंसस को लेकर है। ये जो सेंसस कंडक्ट कराया गया था ये 2022 का सेंसस है, जो हाल ही में हमारे prime minister of India Narendra Modi ji के द्वारा ये टाइगर सेंसस रिलीज किया गया है। तो ये हमारा फिफ्थ सर्वे था टाइगर्स का, जिसमें ये बताया गया कि 6.7% इंक्रीज हुआ है पास्ट फोर ईयर्स में टाइगर्स के नंबर में। तो 2022 के सर्वे के अकॉर्डिंग हमारे देश में टाइगर्स की संख्या हो गई है तीन हज़ार एक सौ सड़सठ, three thousand one hundred sixty seven, जो कि 2018 की तुलना में 200 टाइगर्स ज़्यादा हैं। तो ये एक इंक्रीज देखने को मिला है। अब UPSC आपसे ये पूछ सकती है कि ये सर्वे कंडक्ट कौन कराता है। तो ये टाइगर सेंसस है ये हर चार साल में कंडक्ट कराया जाता है by National Tiger Conservation Authority NTCA के द्वारा ये कंडक्ट किया जाता है, जिसमें स्टेट फॉरेस्ट डिपार्टमेंट से अपने पार्टनरशिप की जाती है, साथ ही साथ एनजीओ को मिलाया जाता है और wild life institute of India को भी इसमें शामिल किया जाता है, तब जाके सर्वे होता है। इसमें ग्राउंड बेस्ड सर्वे और इमेजेस का यूज किया जाता है। तो मोस्टली जो टाइगर्स का जो सेंसस होता है वो इमेज बेस्ड होता है, मतलब करोड़ों में जो फोटोग्राफी होती है, फोटोज खींचे जाते हैं टाइगर्स के, क्योंकि हमारे इंसानों में जो हमारा जो फिंगरप्रिंट होता है वो यूनिक होता है हमारे लिए। उसी प्रकार टाइगर्स की जो धा-, धारियाँ होती है वो उनकी बहुत यूनिक होती हैं। तो उस फोटोग्राफी के आधार पर हम डिफरेंट टाइगर्स के बीच में डिफ्रेंशिएट करते हैं, तब जाके हमें उनका एक नंबर पता चलता है। अब ये टाइगर सेंसस इसलिए भी इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये जो हमारा प्रोजेक्ट टाइगर है उसको 50 साल हो गए हैं, तो उसको सेलिब्रेट करते टाइगर सेंसस रिलीज किया गया। साथ ही साथ इंटरनेशनल बिग कैट अलायंस को लॉन्च किया गया, इनोग्रेट किया गया मैसूरू में। तो ये फैक्ट आपको याद करना है क्योंकि UPSC आपसे इस इंटरनेशनल बिग कैट अलायंस के बारे में आपसे पूछ सकती है। तो जो इंटरनेशनल बिग कैट अलायंस है ये सेवन बिग कैट्स को कंजर्व करेगी, जिसमें टाइगर है, लायन है, लेपर्ड है, स्नो लेपर्ड है, चीता है, जगुआर है और प्यूमा है। तो UPSC आपसे इंटरनेशनल बिग कैट अलायंस में किन बिग कैट्स को शामिल किया गया ये आपसे ऑप्शन में पूछ सकती है। तो फिर से याद रखना होगा, tiger, lion, snow leopard, leopard, cheetah, jaguar and puma. इस अलायंस में फिलहाल 97 कंट्रीज है जहां पर ये बिग कैट्स पाए जाते हैं। अब ये ग्रुप करेगा क्या ये अलायंस? तो ये बेसिकली एडवोकेसी करेगा, पार्टनरशिप करेगा, कैपेसिटी बिल्डिंग करेगा, इको टूरिज्म बढ़ावा देगा और फाइनेंस टैपिंग करेगा। मतलब जो भी मेंबर्स कंट्री है उनकी कैपेसिटी बिल्डिंग करेगा कि आपको जो सेवन कैट्स हैं उन्हें कैसे कंजर्व करना है, उनके लिए जो नेशनल पार्क बनाए गए हैं उन्हें कैसे प्रोटेक्ट करना है, साथ ही साथ जो इको टूरिज्म है उसको कैसे बढ़ावा देना है ताकि टूरिज्म के साथ साथ हमारे जो टाइगर्स हैं, हमारे जो बिग कैट्स हैं उनका भी कंजर्वेशन किया जा सके। साथ ही साथ ये इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करेगा मेंबर्स कंट्री के बीच में और अवेयरनेस फैलाएगा इन सेवन बिग कैट्स को लेकर ताकि इनकी संख्या को बढ़ाया जा सके। ये हमारे इकोसिस्टम के लिए इन बिग कैट्स का होना बहुत जरूरी है। अब टाइगर के बारे में बेसिक इन्फॉर्मेशन देख लेते हैं क्योंकि UPSC जो भी एनिमल न्यूज में रहता है उसके बेसिस पे क्वेश्चन पूछ लेती है। तो टाइगर का साइंटिफिक नेम क्या है? Panthera tigris. अब इसका हैबिटेट कहाँ पाया जाता है टाइगर का? तो ये साइबेरियन टेम्परेट फॉरेस्ट से लेकर सब ट्रॉपिकल और ट्रॉपिकल फॉरेस्ट में पाए जाते हैं, इंडियन सब कॉन्टिनेंट और सुमात्रा के फॉरेस्ट में।
ये कैट स्पीसी में सबसे लार्जेस्ट कैट स्पीसी माना जाता है टाइगर, और ये जेनस पेंथेरा ग्रुप का मेंबर होता है टाइगर। अब इसको थ्रेट क्या है टाइगर को, तो इसका जो हैबिटेट है उसको डिस्ट्रक्शन देखने को मिल रहा है, हैबिटेट फ्रेगमेंटेशन देखने को मिल रहा है, जो भी डेवलपमेंट होता है या लैंड होता है उसको कैप्चर हो रही है, और पोचिंग देखने को मिलती है। तो ये थ्रेट्स हो गए टाइगर को लेकर। अब इनका प्रोटेक्शन स्टेटस क्या है, तो Indian wild life protection act 1972 के अनुसार ये शेड्यूल 1 के स्पीशी है जिन्हें अटमोस्ट प्रोटेक्शन दी गई है। साथ ही साथ जो international union for conservation of nature IUCN की रेड लिस्ट है उसमें इसे इंडेंजर की कैटेगरी में रखा गया है। साथ ही साथ जो conservation on international trade in endanger species of wild fauna and flora CITES का जो कन्वेंशन है उसमें भी इसे अपेंडिक्स 1 में रखा गया है, मतलब अटमोस्ट प्रोटेक्शन यहाँ भी उसको दी जा रही है। अब UPSC ने टाइगर रिजर्व पे भी क्वेश्चन पूछ रखे हैं, तो अगर टोटल टाइगर रिजर्व की बात करें तो 53 टाइगर रिजर्व हैं एज ऑफ अगस्त 2022 के नंबर्स के अकॉर्डिंग। उसके बाद में अगर लार्जेस्ट टाइगर रिजर्व जो UPSC ने पहले ही पूछा है क्वेश्चन, तो नागार्जुन सागर श्रीशैलम में जो टाइगर रिजर्व है आंध्र प्रदेश के, वो सबसे बड़ा टाइगर रिजर्व है। यहाँ पर क्रिटिकल टाइगर हैबिटेट भी है, तो ये भी UPSC ने क्वेश्चन पूछा था। और जो स्मॉलेस्ट टाइगर रिजर्व है वो ओरांग टाइगर रिजर्व है आसाम में। अब क्वेश्चन आपसे ये पूछ सकते हैं कि टाइगर रिजर्व को डिक्लेयर कौन करता है, तो जो स्टेट गवर्नमेंट होती है उसको जब NTCA national tiger conservation authority जब रिकमेंडेशन देती है तब स्टेट गवर्नमेंट उस पर्टिकुलर कोर एरिया को नोटिफाई करती है एज ए टाइगर रिजर्व। तो ये भी एक इंपॉर्टेंट फैक्ट है, टाइगर रिजर्व को कौन नोटिफाई करता है, तो स्टेट गवर्नमेंट इसे नोटिफाई करती है on the basis of recommendation from national tiger conservation authority. तो टाइगर को लेकर इस साल क्वेश्चन आ सकता है, आपसे पूछा जा सकता है, तो इसके बारे में आपको सारे बेसिक फैक्ट्स पता होना चाहिए। अब चलते हैं आगे। हमारी अगली news the language friendship bridge को लेकर है। ये एक नया प्रोजेक्ट है जो कि Indian council for cultural relation इसको एग्जीक्यूट करेगी। अब इसका एम क्या है कि जो नेबरहुड जो नेशंस है उनके साथ में हमारा जो कल्चरल टाइज है उसको स्ट्रॉन्ग करना। तो वो अब कैसे किया जाएगा कि हमारे देश के जो एपिक्स होते हैं, जो लिटरेचर्स होते हैं, जो क्लासिक्स होते हैं, उन्हें उन देशों की भाषाओं में से कन्वर्ट किया जाएगा ताकि वहाँ के जो लोग हैं वो हमारे लिटरेचर को, हमारे एपिक्स को, हमारे क्लासिक्स को पढ़ के तो लोगों के बीच में कल्चरल टाइज डेवलप होगा। इस प्रोजेक्ट में बेसिकली होगा क्या कि जो इन देशों के जो लैंग्वेज के जो एक्सपर्ट्स होंगे उन्हें हायर किया जाएगा, जैसे कि म्यांमार के, श्रीलंका के, उज्बेकिस्तान के, इंडोनेशिया के, ताकि एक better people to people exchange का प्लेटफॉर्म क्रिएट किया जा सके। तो इस प्रोजेक्ट में 5-10 लोगों को दूसरे देशों की जो, ए, लैंग्वेज होगी उसमें उनको ट्रेन किया जाएगा। अभी तक 10 लैंग्वेज को फाइनल किया गया है आईसीसीआर के द्वारा, जिसमें कजाक, उज़्बेक, भूटानीज, तिब्बत की भाषा गोती, बर्मीज, खमेर जो कि कंबोडिया में बोली जाती है, थाई, सिनालीज भाषा जो इंडोनेशिया और मलेशिया में बोली जाती है। वैसे तो इन भाषाओं को हमारे देश के कई यूनिवर्सिटीज में पढ़ाया जाता है, बट इनकी संख्या बहुत कम है, क्योंकि हमारे देश में जो ज़्यादातर विदेशी भाषाएं पढ़ाई जाती है वो यूरोपियन भाषा होती है, चाइनीज होती है, जापानीज होती है। इन भाषाओं को कहीं ना कहीं निगलेक्ट किया जाता है। बट ये जो हमारे देश हैं, जो, जो हमारे नेबरहुड में रहते हैं, इनके साथ हमारा कल्चर टाइज अच्छा होना बहुत ज़रूरी है। तो हमको अब इन्हीं भाषाओं पे फोकस करना चाहिए। इन भाषाओं के जो कुछ एक्सपर्ट होंगे, जो हमारे देश में जो बच्चे होंगे, अगर इस भाषा में ट्रेंड होंगे, तो हमारे देश के जो, हमारे देश का मैसेज वो अच्छे से उन देशों में कन-, कन्वे कर सकते हैं। तो ये हमारे लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट स्टेप हो सकता है।
अब क्वेश्चन आपसे आईसीसीआर के बारे में पूछा जा सकता है, Indian Council for Cultural Relation. तो ये बेसिकली एक ऑटोनोमस ऑर्गेनाइजेशन है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की। इसका मेजर ऑब्जेक्टिव कल्चरल डिप्लोमेसी को डेवलप करना है। तो ये फॉरेन नेशंस में हमारे लिए कल्चरल इवेंट आयोजित करती है, इसके पर्टिकुलर अपने कुछ मिशंस होते हैं। इसका फाउंडेशन रखा था हमारे फर्स्ट एजुकेशन मिनिस्टर मौलाना अबुल कलाम आज़ाद ने, और एक स्पेशल अवार्ड भी एडमिनिस्टर करती है, Jawaharlal Nehru award for international understanding, जो कि 1965 में स्टैब्लिश किया गया था। तो ये बेसिक फैक्ट हो गया आईसीसीआर को लेकर, जो आपसे UPSC पूछ सकती है। अब चलते हैं आगे। हमारी अगली न्यूज़ टेम्पो को लेकर है। अब ये टेम्पो क्या है? ये टेम्पो एक टाइप का सैटेलाइट है जो कि नासा इसे लॉन्च करने जा रहा है। इसका नाम है the tropospheric emissions monitoring of pollution TEMPO. तो ये एक ऐसा इंस्ट्रूमेंट होगा, सैटेलाइट होगा, जो नॉर्थ अमेरिका में जो पोल्यूशन होगा उसको मॉनिटर करेगा। अब ये प्रोजेक्ट वैसे है नासा का, बट इसको लॉन्च किया जाएगा स्पेस एक्स के फाल्कन 9 रॉकेट के जरिए, जिससे जो साइंटिस्ट होंगे वो हर घंटे जो एयर पोल्यूशन होगा ओवर नॉर्थ अमेरिका उसको वो ट्रैक कर सकेंगे। तो ये जो टेम्पो सैटेलाइट होगा ये स्पेस से एयर पोल्यूशन को मॉनिटर करेगा अमेरिका में। इसकी रेंज होगी अटलांटिक ओशन से पैसिफिक ओशन तक। इसमें कुछ हिस्सा कनाडा का और मेक्सिको सिटी भी इसके अंदर आएगी। इसके फीचर्स क्या है वैसे? कवरेज एरिया आपको पता है, ग्रेटर नॉर्थ अमेरिका, कनाडा से लेकर मैक्सिको तक, अटलांटिक, अटलांटिक से लेकर पैसिफिक तक, from Puerto Rico to Canada. अब ये जो सैटेलाइट होगा ये जियो स्टेशनरी सैटेलाइट होगा। जियो स्टेशनरी मतलब ये 36,000 किलोमीटर की ऊंचाई पे किसी पर्टिकुलर प्लेस पे फिक्स हो जाएगा और जैसे जैसे अर्थ रोटेट करता है वैसे वैसे सैटेलाइट भी रोटेट करेगा, इसलिए इसे जियो स्टेशनरी सैटेलाइट बोला जाता है। मॉनिटरिंग आर्ली बेसिस पे करेगा, जब भी डे टाइम होगा तब ये हर घंटे 10 स्क्वायर किलोमीटर रेंज में ये पोल्यूशन को मॉनिटर करेगा। अब कौन कौन सा पॉल्यूटेंट को ट्रैक करेगा? नाइट्रोजन डाइऑक्साइड जो गाड़ियों से निकलता है, फॉसिल फ्यूल का कंबशन से, फॉर्मेल्डिहाइड और ओजोन, इनको ये मॉनिटर करेगा। तो UPSC आपसे टेम्पो के बारे में पूछ सकते हैं कि टेम्पो का फुल फॉर्म क्या है या ये क्यों न्यूज़ में है। अब चलते हैं आगे। हमारी अगली न्यूज़ दिबांग वाइल्ड लाइफ सेंचुरी को लेकर है। अब ये न्यूज़ में क्यों है? दरअसल अरुणाचल प्रदेश की जो दिबांग वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है इसे अब टाइगर रिजर्व बनाने की घोषणा की गई है और ये घोषणा नेशनल टाइगर कंजर्वेशन अथॉरिटी ने की है। अब ये न्यूज़ में इसलिए थी क्योंकि इसका कई जगह विरोध हो रहा था अरुणाचल प्रदेश में, खासकर इडू मिशमी ट्राइब्स के द्वारा। इनका कंसर्न ये था कि अगर इसको टाइगर रिजर्व घोषित कर दिया जाएगा तो इनका जो एक्सेस था फॉरेस्ट एरिया में वो रिस्ट्रिक्ट कर दिया जाएगा। और इनका ऐसा मानना है कि हम लोग सदियों से इस रीजन में, इस फॉरेस्ट के साथ में रहते हैं और हम लोग को एग्जिस्ट करते हैं टाइगर के साथ में, जबकि इडो माइथोलॉजी के अनुसार जो टाइगर्स होते हैं वो उनके एल्डर ब्रदर्स माने जाते हैं। और इनके कल्चर में ही होता है कि एनिमल्स को प्रोटेक्ट करके रखना, और टाइगर की किलिंग में ऑलरेडी इनके कल्चर में प्रोहिबिशन है। तो ये एक टाइप का कल्चरल मॉडल ऑफ कंजर्वेशन है, यहाँ पर जहाँ पर टाइगर के साथ साथ जो लोकल लोग होते हैं, जो लोकल ट्राइब्स होते हैं, वो को एग्जिस्ट करते हैं ताकि वाइल्ड लाइफ का भी प्रोटेक्शन हो जाए और उनके भी कल्चरल राइट्स का रिस्पेक्ट हो जाए। बट फिलहाल के लिए नेशनल टाइगर कंजर्वेशन अथॉरिटी ने दिबांग वाइल्ड लाइफ सेंचुरी के लिए हमें भर दी है। अब क्वेश्चन आपसे नेशनल टाइगर कंजर्वेशन अथॉरिटी के ऊपर आ सकता है, जो कि 2005 में बनी थी, जिसका हेडक्वार्टर न्यू दिल्ली में है। इसको टाइगर टास्क फोर्स के रिकमेंडेशन के बाद बनाया गया था, जिसको हेड किया था प्राइम मिनिस्टर ऑफ इंडिया ने, ताकि प्रोजेक्ट टाइगर्स और टाइगर रिजर्व को कंजर्व किया जा सके।
और एनटीसीए को हेड कौन करते हैं? मिनिस्ट्री ऑफ environment इसको हेड करती है। अब दिबांग वाइल्ड लाइफ सेंचुरी के ऊपर अगर क्वेश्चन आता है तो इसका नाम रखा गया दिबांग रिवर के ऊपर, जो कि ब्रह्मपुत्र रिवर की ट्राइब्यूटरी है। उसके लोकेशन देखें तो इसके पास में मौलिंग नेशनल पार्क है और दिबांग वाइल्ड लाइफ सेंचुरी 1980 के आसपास बनी थी और 1988 में यूनेस्को ने दिबांग बायोस्फीयर रिजर्व को as a major biodiversity hotspot के रूप में डिक्लेयर किया था। और ये जो दिबांग वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है वो इसी का एक हिस्सा है, पार्ट है। एल्टीट्यूड कितना है इसका? 1800 मीटर से 5000 मीटर तक इसकी ऊंचाई पर यह दिबांग वाइल्ड लाइफ सेंचुरी सिचुएटेड है। इसमें टेम्परेट वेजिटेशन पाया जाता है, जो ब्रॉड लीफ फॉरेस्ट है, टेम्परेट कॉनिफर फॉरेस्ट है, जैसे रोडेंड्रॉन, रोडेंड्रॉन पे UPSC ने क्वेश्चन पूछा है, bamboo, gregaria, tsuga and alpine vegetation जो हायर एल्टीट्यूड में हमें देखने को मिलता है। वाइल्ड लाइफ में आपको मिशमी टकीन देखने को मिलेंगे, Asiatic black deer, tigers, Gongshan muntjac, red panda, red goral and musk deer. अब चलते हैं आगे। अब एक प्रीवियस ईयर क्वेश्चन देख लेते हैं जो UPSC ने 2018 के प्रीलिम्स में पूछा था। With reference to India satellite launch vehicles consider the following statements. पहला स्टेटमेंट है PSLV launch the satellite useful for earth resource monitoring, whereas GSLV are designed mainly to launch communication satellite. तो ये स्टेटमेंट करेक्ट है क्योंकि PSLV जो पोलर सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल है ये जो पोलर ऑर्बिट होता है वहां पर सैटेलाइट लॉन्च करती है। तो इसमें जितने भी हमारे मॉनिटरिंग सैटेलाइट्स होते हैं वो पोलर ऑर्बिट में लॉन्च होते हैं और PSLV उसी के लिए डिजाइन किया गया था। और GSLV का मकसद होता है जो हमारे कम्युनिकेशन सैटेलाइट होते हैं जी सेट वगैरह, उन्हें लॉन्च किया जाता है। तो इन्हें 36,000 किलोमीटर जो जियो स्टेशनरी ऑर्बिट होता है वहां पर लॉन्च किया जाता है। तो इसके लिए GSLV use किया जाता है। तो ये स्टेटमेंट करेक्ट है। अगर हम सेकेंड स्टेटमेंट देखें, satellite launched by PSLV appear to remain permanently fixed in the same position in the sky as viewed from a particular location on Earth. तो ये स्टेटमेंट गलत हो जाएगा क्योंकि जो सैटेलाइट जियो स्टेशनरी ऑर्बिट में होते हैं वो हमें स्टेशनरी दिखाई देते हैं क्योंकि वो अर्थ के पर्टिकुलर लोकेशन को पिन पॉइंट करते हैं और वो अर्थ के साथ रोटेट करते हैं, इस वजह से वो स्टेशनरी अपीयर होते हैं हमें। तो ये स्टेटमेंट गलत हो जाएगा क्योंकि जो जियो स्टेशनरी सैटेलाइट होते हैं वो GSLV launch करती है। अब थर्ड स्टेटमेंट है GSLV Mark 3 is a 4 stage launch vehicle with the first and third stage using solid rocket motors and the second and fourth stage using liquid rocket engines. तो ये जो डिस्क्रिप्शन है ये PSLV rocket का है जिसमें फर्स्ट और थर्ड स्टेज सॉलिड रॉकेट के होते हैं और जो सेकेंड और फोर्थ स्टेज होती है वो लिक्विड फ्यूल की होती है। बट जो GSLV Mark 3 है उसका जो थर्ड स्टेज होता है वो क्रायोजेनिक इंजन होता है जिसमें पहला स्टेज सॉलिड रॉकेट मोटर्स होते हैं और जो सेकंड स्टेज होता है उसमें लिक्विड रॉकेट इंजन होते हैं और जो थर्ड इंजन होता है वो क्रायोजेनिक इंजन होता है। तो ये स्टेटमेंट भी गलत हो जाएगा। तो पहले दूसरा और तीसरा स्टेटमेंट गलत है, पहला स्टेटमेंट सही है, तो इसका आंसर होगा ए वन ओनली। इस वीडियो के पीडीएफ को डाउनलोड करने के लिए आप हमारे Telegram Channel को ज्वाइन कर सकते हैं। ऐसे ही और currentaffairs के वीडियोस के लिए आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। आज के वीडियो सिर्फ इतना ही है। Thank you, thank you very much.